नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमन बलूनी एंड आप देख रहे हैं auto models. अब आज हम आपके लिए जो video लेकर आ रहे हैं वो है रिसेंट लॉन्च कमर्शियल बायर्स के लिए। अब जो गाड़ी हम लेकर आए हैं आपके लिए वो है BoleroMaXX पिकअप, और जो वेरिएंट आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं आज वो है सिटी 3000 VXI। अब क्या कहने इस वेरिएंट के, वरदान है एक तरीके से कमर्शियल बायर्स के लिए। आप इसके साथ क्या कुछ नहीं कर सकते। 1300 किलो की इसकी जो है पेलोड कैपेसिटी आपको मिल जाती है और क्या सब इसके अंदर देखने को मिलता है सब कुछ आपसे शेयर करेंगे। तो चलिए video शुरू करते हैं। शुरुआत करते हैं चाबी से। तो कुछ इस तरीके की आपको बेसिक सी की मिलेगी, कोई भी सेंट्रल लॉकिंग इसमें नहीं मिलेगी एंड Mahindra की यहाँ पर बैजिंग आपको देखने को मिल जाएगी। अगर इसकी हम फ्रंट प्रोफाइल देखें तो फ्रंट से तो पूरी की पूरी Bolero ही आपको फील देगी है एंड यहाँ पर आपको ओल्ड बैजिंग मिलती है Mahindra की एंड ग्रिल में कुछ क्रोम एलिमेंट्स इस तरीके से आपको दिए गए हैं। ब्लैक कलर की प्लास्टिक ग्रिल आपको इसमें मिलती है। अगर इसके हम हेडलैम्प्स की बात करें तो आपको यहाँ मिल जाता है reflector based total halogen setup और यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से इसका देखने को मिलेगा। ये जो आप देख रहे हो भैया, ये है इसका कॉर्नरिंग हेडलैम्प इसमें दिया गया है एंड हैलोजन में आपको इंडिकेटर भी इसमें दिया गया है। नीचे फॉग लैम्प्स की केसिंग तो है लेकिन आपको मिलते नहीं एंड मैंडेटरी यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर स्ट्रिप्स मिल जाती हैं जो कमर्शियल गाड़ियों में काफी जरूरी है। टोइंग हुक आपको यहाँ मिल जाता है एंड कुछ इस तरीके से इसकी ओवरऑल फ्रंट प्रोफाइल निकल के आती है। इसके इंजन में की बात कर लेते हैं। अब सामने इसका 2523 सीसी का डीजल इंजन और जो पावर फिगर आपको देगा 65 हॉर्स पावर देगा, लेकिन जो टॉर्क देगा वो है 195 न्यूटन मीटर ऑफ इंसुलेशन यहाँ पर आपको नहीं दी गई है। देखिए 4 सिलेंडर इंजन ही आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा पहले की तरह एंड आपको जो नीचे की तरफ भी इंसुलेशन देखने को मिल रही है वो नहीं मिलती है इसके अंदर। तो इस तरीके का आपको इसमें देखने को मिलता है बेसिक इंजन। अगर हम इसकी साइड प्रोफाइल की बात करें तो 3150 mm का इसमें व्हील बेस मिल जाता है एंड ग्राउंड क्लियरेंस आपको इसमें देखने को मिलती है 185 mm की। अगर इसके व्हील्स की बात करें आपको इसमें जो है स्टील रिम्स ही मिलेंगे एंड अगर मैं टायर प्रोफाइल की बात करूं तो टायर प्रोफाइल आपको इसमें देखने को मिल जाएगी 195 R15। बाकी ड्रम ब्रेक्स ही आपको इसमें देखने को मिलेंगे एंड बॉडी क्लैडिंग वगैरह का तो यहाँ सवाल ही नहीं है, ये एक PickUpTruck है। बाकी जो यहाँ पर आप देख सकते हो हिंजेस जो है आपको टोटली विजिबल रहेंगे। यहाँ पर BoleroMaXX की बैजिंग भी आपको देखने को मिल जाएगी एंड यहाँ पर ऊपर आपको हैलोजन में इंडिकेटर देखने को मिलेगा। यहाँ पर बेसिक मिरर्स आपको मिलते हैं, हाथ से ही आप एडजस्ट करेंगे भैया, कोई वैसी सुविधा नहीं मिलने वाली एंड गाड़ी की हाइट ज्यादा है तो चढ़ने के लिए आपको साइड स्टेप दिया गया है। बाकी यहाँ पर आप लॉक कर सकते हो जिस तरीके से अपनी गाड़ी को, क्योंकि सेंट्रल लॉकिंग इसके अंदर आपको नहीं देखने को मिलती एंड इस तरीके का आपको यहाँ पर ब्लैक एलिमेंट दिया गया है। सिटी 3000 VXI की बैजिंग भी आपको देखने को दी गई है। अगर इसके पीछे देखें पेलोड कैपेसिटी कितनी है तो 1300 किलो की पेलोड कैपेसिटी है भाई इसके अंदर। इसकी हम रेयर प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर Mahindra आपको एनग्रेव्ड मिलेगा, कोई कलर नहीं है एंड यहाँ पर आपको टेपिंग मिल जाएगी रेड कलर की रिफ्लेक्टर स्ट्रिप की। बाकी आप देख सकते हो इसका टेल लैम्प सेटअप कितना छोटा सा प्यारा सा है, पूरा हैलोजन बेस्ड आपको मिलेगा। या इसकी इंडिकेटर लाइट है हैलोजन में, ब्रेक प्रेस लाइट है, रिवर्स पार्क लाइट है एंड आपको इसमें मिल जाते हैं रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी जो कि दिए गए हैं दो। अब नीचे की तरफ आपको क्या मिलेगा, आपको स्पेयर व्हील मिल जाएगा और केसिंग उसकी कुछ इस तरीके से दी गई है, नंबर प्लेट की लाइट आपको दी गई है एंड इसमें सामान वगैरह आप लोड कैसे करेंगे, यहाँ पर देखिए आप इसको कुछ इस तरीके से उठाएंगे, अंदर की तरफ पुश करेंगे और ऐसे खोल देंगे। काफी ज्यादा अच्छी बिल्ड है भाई, सामान यहाँ पर आराम से आपका लोड हो जाएगा। फिर इसको बंद आप इसी तरीके से करेंगे। इसके अंदर बैठना कैसे आप दिखाता हूँ।
आप साइड स्टेप का आप इस्तेमाल करोगे और इस तरीके से आप बैठ जाओगे। अब देखो कोई भी यहाँ पर एडजस्टमेंट की गुंजाइश तो नहीं है। अब मेरी हाइट के हिसाब से 6 फीट का बंदा हूँ, फिर भी मुझे ठीक ठाक लग रही है, थोड़ा लेग रूम में बस कमी है। बाकी हाइट अच्छी खासी यार, बोनेट दिख रहा है, हेडरूम अच्छा खासा है, क्या चाहिए और आपको चाहिए यहाँ पे दो लोगों की जगह जो आपके साथ बैठ के यहाँ चलेंगे। बाकी अगर मैं डैशबोर्ड की बात करूँ तो एकदम बेसिक डैशबोर्ड है, ग्रैब हैंडल है, कोई इंफोटेनमेंट वगैरह नहीं है। अपने मनोरंजन के लिए बाद में अपने हिसाब से लगवा लीजिएगा। इधर की तरफ आपको मिल जाता है अपना हजार्ड लैम्प का बटन एंड 12 वोल्ट का सॉकेट आपको दिया गया है। बाकी फोन रखने की स्पेस दी गई है, थोड़ी स्पेस वहां पर है। एंड इधर की तरफ आप देख लो भैया, इसका जो ग्लव बॉक्स है एकदम बेसिक सा ग्लव बॉक्स आपको इसमें मिलता है। बाकी यहाँ पर कोई भी डे नाइट एडजस्टमेंट नहीं मिलती। इसके जो सन वाइजर्स हैं एकदम बेसिक वाले आपको मिलेंगे, कोई मिरर नहीं मिलेगा, क्योंकि काम कीजिए आराम नहीं। बाकी आप देख सकते हो किस तरीके का इंटीरियर है। अगर इसके स्टीयरिंग व्हील की भी मैं बात करूं तो आपको यहाँ पे मिलेगा एक बेसिक स्टीयरिंग व्हील एंड आपको कोई भी लेदर स्टिचिंग नहीं मिलेगी इसमें। हॉर्न अगर मैं दिखाऊं इसका तो इस तरीके का बेसिक हॉर्न मिलेगा। यहाँ पर आपको स्मोक्ड क्रोम डिजाइन मिल जाएगा एंड एकदम सिंपल सा हॉर्न है। इधर आपको अपने वाइपर के कंट्रोल मिलेंगे, इधर आपको हेडलैम्प्स के कंट्रोल मिलेंगे। बाकी एडजस्टमेंट तो इसमें आपको बता दूं तो आपको ज्यादा कुछ एडजस्टमेंट इसमें नहीं मिलने वाली है। इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करूं तो आपको मिलेगा सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, तो यार बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है। लेफ्ट हैंड साइड में टैकोमीटर है एंड राइट हैंड साइड में डिजिटली आप अपनी स्पीड देख सकते हो। 80 के ऊपर इसमें आप भगा नहीं सकते गाड़ी को क्योंकि लिमिटेड है स्पीड। एंड आपको बीच में मिल जाएगी छोटी सी स्क्रीन जहां पर आप टाइम देख पाओगे, अपना डिस्टेंस देख पाओगे और देख पाओगे trip A trip B. And बाकी नीचे की तरफ आप देख सकते हो अपना इंजन टेम्परेचर वगैरह भी आप देख पाओगे। बाकी यहाँ पर हेडलाइट लेवलर आपको दिया गया है। और अगर मैं डोर्स की बात करूँ तो डोर पे आपको ऐसी बेसिक बंद होने वाली विंडोज देखने को मिलेंगी। ब्लैक कलर का डोर हैंडल है एंड यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल भी ब्लैक कलर का मिलेगा। हाइट एडजस्टेबल की बात करूँ तो यार हाइट एडजस्ट आपको दिया गया है, देखो ओहो, इस तरीके की हाइट एडजस्ट आपको यहाँ मिल जाएगी। बाकी अगर कभी गाड़ी पंचर वंचर होगी तो स्पेयर व्हील लगाओगे कैसे? ऐसे यहाँ पर आपको मिल जाता है इसका स्क्रू जैक, इसको यूज कीजिए। बाकी गाड़ी के कागज वगैरह भी यहीं रख सकते हो। और क्या बात, तो क्या आपको ये गाड़ी लेनी चाहिए? जी बिल्कुल लेनी चाहिए, आप ही के लिए ये बनी है। अब देखिए पहाड़ों में भी चलती है, अच्छी खासी जगहों पे चलती है। एंड जो इसका इंजन है ना Mahindra का, इतना दमदार है और भरोसेमंद है, काफी सालों से चला आ रहा है। इवन रूरल एरियाज में जो लोकल मैकेनिक्स होंगे वो इसको आराम से आपका ठीक कर पाएंगे अगर आपको कोई दिक्कत फेस हो गई तो। बाकी इसकी कीमत क्या पड़ती है आपकी स्क्रीन के ऊपर इस समय आ रही है एंड कलर आपको इसमें क्या मिलेंगे वो भी इस समय आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहे हैं। हमारी तरफ से तो देखिए एक सॉलिड गाड़ी, आप बिल्कुल इसको ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड एक और चीज में हमको प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप हमारा चैनल subscribe करोगे एंड बन जाओगे हमारे साथ ऐसी अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए। आज का video देखने का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपसे मिलते हैं अगली video में।